Hare Krishna. तो आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है आज के प्रातःकालीन श्रीमद् भागवतम के चर्चा में। तो हम लोग चर्चा कर रहे हैं <clears throat> Shrimad Bhagavatam first canto fifth chapter. Narad मुनि के द्वारा वेद व्यास जी को भागवत ग्रंथ की रचना के लिए प्रेरणा दिया जा रहा है और भागवत की महिमा का वर्णन कर रहे हैं। तो अभी तक 22 नंबर श्लोकों तक, जो कि इस अध्याय के लगभग 60 परसेंट भाग हो चुका है, साठ परसेंट लगभग हो चुका है। इसमें इस अध्याय में लगभग चालीस श्लोक हैं, फिफ्टी परसेंट मान लीजिए बाईस श्लोकों तक। तो आधा तो अभी तक नारद मुनि थ्योरी बताए, है ना। थ्योरी में हम लोग विस्तार से चर्चा कर रहे थे अभी तक इतने दिनों से कि भागवत की क्या महिमा है, भागवत का श्रवण करना, भागवत का आश्रय लेना, इसके विषय में चर्चा किए। तो बड़े अद्भुत तरीके से प्रवचन किए नारद मुनि वेद व्यास जी को। अब केवल थ्योरी बस से तो नहीं हो पाता है। थ्योरी तो हालांकि कंप्लीट है, अपने आप में पूरा ही होता है, उसमें कोई संशय नहीं है। लेकिन जब तक <clears throat> जो टीचर होते हैं अपने शिष्य को कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ना दें, तब तक समझ में कैसे आता है। भगवान कृष्ण भी गीता में ज्ञान दे रहे हैं, अर्जुन तुम यह शरीर नहीं हो, तुम आत्मा हो। तो उसको समझाने के लिए भगवान भी बड़े ही बहुत सारे एनालॉजी का इस्तेमाल करते हैं। वासांसि जीर्णानि यथा विहाया नवानि गृह्णाति नरोपनानि। जैसे वस्त्र होता है, व्यक्ति वस्त्र को त्याग देता है फिर नया वस्त्र पहनता है। इस प्रकार से भगवान भी गीता में इसको एनालॉजी बोलते हैं। और दूसरा होता है एग्जाम्पल। तो दोनों में डिफरेंस होता है। हालांकि एनालॉजी का इस्तेमाल किया जाता है आ, किसी चीज को, कोई कठिन विषय वस्तु है तो उसको समझाने के लिए कुछ ऐसे उपाय ढूंढे जाते हैं जिसके द्वारा समझाया जाता है। लेकिन एग्जाम्पल का मतलब होता है कि आ, उस कार्य को किया गया हो। हाँ, तो एग्जाम्पल तो भागवत में अभी तक भागवत की महिमा इतनी महान है कि पापी से पापी व्यक्ति भी अगर भागवत का आश्रय ले लेता है तो वो शुद्ध्यंती, परम पवित्र हो सकता है, शुद्ध हो सकता है। इसीलिए तस्यैव ही तो यहाँ तक भी बोल दिए। इसलिए व्यक्ति को अन्य कुछ करना भी नहीं चाहिए, केवल भगवान हरि के चरण कमल का आश्रय लेने का पूर्ण प्रयास करना चाहिए, भागवत का श्रवण करना चाहिए, भागवत का आश्रय लेना चाहिए। हाँ, और ये आखिरी श्लोक में तो यहाँ तक बोल दिए, कंक्लूजन मान लीजिए, निष्कर्ष। हालांकि ये एक एक जो श्लोक है इस पूरे अध्याय में आए हैं, ये अपने आप में सब निष्कर्ष ही है, पूरे वैदिक शास्त्रों के ज्ञान का निष्कर्ष ही प्रस्तुतिकरण हो रहा है। लेकिन ये बाईस नंबर श्लोक में तो यहाँ तक बोल दिए, इदम हि पुंसस तपसः तपसः श्रुतस्य वा सुष्टस्य सुप्तस्य च बुद्धिदत्तयो अविच्यतो अर्थ कविभिर्निरूपितो यदुत्तम श्लोक गुणानुवर्णनम, कि अगर आ, किसी भी व्यक्ति के द्वारा जो different kinds of department of knowledge है उसका अनुशीलन किया जा रहा है, आ, कोई अनेकों अनेकों वैदिक ग्रंथ पढ़ रहा है, यज्ञ कर रहा है, तपस्या कर रहा है, दान दक्षिणा कर रहा है, ये सब, और प्रभुपाद जी तात्पर्य में तो यहाँ तक वर्णन कर दिए कि आज के समय में भौतिक आधुनिक जो शिक्षा प्रणाली है उसमें भी कोई पॉलिटिक्स, कोई साइंस, कोई इंजीनियरिंग, मेडिकल लाइन, जो भी ज्ञान का अनुशीलन कर रहा है, अगर उसका इस्तेमाल यदि उत्तम श्लोक गुणानुवर्णनम, भगवान उत्तम श्लोक के गुणों का अनुवर्णन करने के लिए नहीं हो रहा है, तो वास्तव में वो जो है वो उसकी विफलता है, वो पूरी तरह से वो विफल हो गया है, कोई सफल नहीं है। मंडनम लोकरंजनम, एक अन्यत्र ये बताया जाता है कि ये उसी प्रकार से जैसे डेकोरेटिंग द डेड बॉडी, मृत शरीर को डेकोरेट करना फिर जैसे है, भारत में तो नहीं करते, लेकिन विदेशों में कई जगह ऐसा होता है कि जिस व्यक्ति का मृत्यु हो जाता है तो उसको बहुत अच्छे से सजाया जाता है, बहुत सुंदर सुंदर उसका जो फेवरेट ड्रेस है पहनाया जाता है, और वो जो जो चाहता है उसका अच्छा था जो भी, हाँ, कोई है तो किसी का बहुत सुंदर सुंदर ज्वेलरी पहनने का इच्छा था या कुछ ऐसे विशेष प्रकार के कपड़े पहनने का इच्छा है, तो वो सब पहना करके उनको फिर जो है दफनाया जाता है। ये सोचते हैं कि व्यक्ति का इच्छा था तो पूरे जीवन भर नहीं नहीं कर पाया या कर भी पाया होगा, कम से कम मरते वक्त उसको भी इच्छा पूर्ति कर दे। लेकिन ये एक, एक तरह से फुलिशनेस है ना। कोई अगर व्यक्ति देखेगा जो जिसका उस मृत व्यक्ति से कोई कनेक्शन नहीं है, तो वो थोड़ा इस बात को समझ पाएगा कि देखो अरे कैसे मूर्ख लोग हैं, ये दस लाख रुपए का उसको ड्रेस पहना रहे हैं और उसको बस दफना रहे हैं, या अब उसको क्या फायदा, उसको भी कुछ नहीं मिलने वाला और दस लाख रुपए भी धरती में दफना रहे हैं फालतू। तो ये बाहर वाला जो व्यक्ति है वो समझ सकता है, लेकिन जो आसक्त व्यक्ति है मृत शरीर से वो इस बात को नहीं समझ पाएगा। तो इसी प्रकार से ये जितना भी है तपस्या, ज्ञान का अनुशीलन, यज्ञ, दान, ये सब जो किया जा रहा है, अगर भगवान अच्युत के सेवा के लिए, उनके गुणगान के लिए इस्तेमाल नहीं है, और इस सब का इस्तेमाल अगर इस भौतिक संसार के जो मृत व्यक्ति हैं उनके गुणगान के लिए किया जा रहा है, उनके एडवांसमेंट के लिए किया जा रहा है, भौतिक चीजों के लिए किया जा रहा है, तो उसी प्रकार से है डेकोरेटिंग द डेड बॉडी, क्योंकि भौतिक शरीर पूरी तरह से डेड मैटर ही है सब कुछ, यहाँ पे किसी का कोई अस्तित्व नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ तक निष्कर्ष में यहाँ तक जाके भी बता दिए। अब नारद मुनि प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देने वाले हैं, है ना, अपने शिष्य वेद व्यास जी को प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बता करके कि भागवत का क्या प्रभाव होता है। तो अपन तो एग्जाम्पल किसका देंगे, तो ये पहला स्कंद है, तो पहले स्कंद के में सबसे पहले नारद मुनि अपना खुद का एग्जाम्पल दे रहे हैं। उसके बाद फिर हर कई स्कंद में बहुत सारे एग्जाम्पल आएंगे नारद मुनि के अनेकों महान शिष्य हैं, उनका भी एग्ज़ाम्पल दिया जाएगा। प्रहलाद महाराज, ध्रुव महाराज, किंग प्राचीन बर्हिषद, चित्रकेतु महाराज, ऐसे अनेकों अनेकों एग्जाम्पल्स आएँगे और भी अन्य महान भक्तों के एग्जाम्पल्स प्रस्तुत किए जाएँगे। वो रात वो बल्कि वेद व्यास जी प्रस्तुत करेंगे, लेकिन नारद मुनि यहाँ से बीज दे रहे हैं। तो गुरु जी खुद अपने शिष्य को अपना खुद का उदाहरण इस प्रस्तुत करने वाले हैं कि कैसे वो पूर्व जन्म में दासी पुत्र थे और किस प्रकार से दासी पुत्र मतलब शूद्र के यहाँ पैदा हुए थे, हीन जन्म है। और उसका भी एक कारण है, इतिहास है अपना अलग ही, वो कभी और जब आएगा प्रसंग तो वर्णन करेंगे कि उसके भी पूर्व जन्म में नारद मुनि जो है एक गंधर्व थे, एक देवता थे गंधर्व। गंधर्व वो देवता होते हैं जो बहुत ही सुंदर, जिनका शरीर होता है बहुत सुंदर दिखते हैं, सेलिब्रिटी होते हैं और बहुत अच्छा गा सकते हैं, बहुत अच्छा डांस कर सकते हैं, बहुत अच्छा गाते हैं। स्पेशली गंधर्वों का जो सांग है, गायन है, बहुत सुंदर होता है। देवताओं इंद्र की सभा में वो गाया करते हैं। तो नारद मुनि ऐसे ही इंद्र की सभा में गा रहे थे, उसमें उस सभा में कई ऋषि मुनि लोग भी बैठे थे। इंद्र की सभा में कई बार महान महान ऋषि मुनि लोग भी उपस्थित होते हैं, आते हैं। तो उस सभा में जो ये गंधर्व थे, इनको जो है भगवान का गुणगान गाना था, लेकिन कुछ ऐसे ही फिल्मी सॉन्ग गा दिए, उसके कारण जो है ऋषि मुनि लोग क्रोधित हो गए और उनको शाप दे दिए कि आप जाओ दासी पुत्र बन जाओ, शूद्र के यहाँ जन्म लो। इसलिए फिर उनको दासी पुत्र के रूप में जन्म मिलता है। और फिर कैसे भागवत के संपर्क में, ये भागवत ग्रंथ, तो भागवत दो प्रकार के भागवत है, एक ग्रंथ भागवत और एक व्यक्ति भागवत। व्यक्ति भागवत वो भागवत होते हैं जो ग्रंथ भागवत का अनुशीलन करते हैं। भागवत का अर्थ क्या होता है? भगवान का अर्थ होता है भगवान, परम भगवान कृष्ण भगवान के नाम से जाने जाते हैं। और भागवत का मतलब होता है भगवान से संबंधित व्यक्तियों को, वस्तुओं को भागवत बोला जाता है, यानी भगवान से संबंधित। हाँ, जैसे पांडु के पुत्र पांडव, पृथा के पुत्र पार्थ, हाँ, तो उसी प्रकार से भरत भरत महाराज के पुत्र हुए भारत, तो उसी प्रकार से ये, और वसुदेव जी के पुत्र वासुदेव, कृष्ण, कृष्ण का एक नाम वासुदेव, क्यों? क्योंकि वसुदेव जी के पुत्र हैं इसलिए वासुदेव बोला जाता है। उसी प्रकार से भगवान से संबंधित जो होते हैं उनको भागवत बोला जाता है। जैसे हमारे प्रभुपाद जी के प्रणाम मंत्र में आता है, नमस्ते सारस्वते देवे, तो सारस्वते का अर्थ क्या है?
भक्ति सिद्धांत सरस्वती महाराज सरस्वती महाराज के पुत्र या शिष्य शिष्य जो होते हैं पुत्र भी होते हैं, इसलिए उनके शिष्य हैं, इसलिए सारस्वती देव कह के संबोधित किया गया। इसी प्रकार से भागवत है in relation to the Shrimad in relation to भगवान भगवान के रिलेशन के वस्तु को भागवत कहा जाता है। तो भागवत भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो भगवान से संबंधित जो वार्ताएँ हैं, वर्णन है, उनको भी भागवत कहते हैं, जो हम लोग श्रीमद् भागवत ग्रंथ डेली सुबह ये चर्चा करते हैं, श्रीमद् भागवतम या श्रीमद् भागवत कहा जाता है, क्योंकि इसमें भगवान से संबंधित वार्ताएँ हैं, चर्चाएँ हैं। और दूसरे भागवत भगवान से संबंधित होते हैं उनके भक्त वैष्णव, इसलिए वैष्णवों को भी भागवत कहा जाता है। और जैसे और जो महान शुद्ध वैष्णव होते हैं उनको महाभागवत भी बोला जाता है, जैसे परीक्षित महाराज, सुखदेव गोस्वामी, ये जो है नारद मुनि, वेद व्यास जी, ध्रुव महाराज, प्रहलाद महाराज, ये सब महाभागवत की कैटेगरी में आते हैं। तो इस प्रकार से तो ये दो प्रकार के भागवत हुए ग्रंथ। इसलिए जो भगवान के वर्णन है तो श्रीमद् भागवतम ग्रंथ है, उसको ग्रंथ भागवत भी बोला जाता है। और जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं उनको व्यक्ति भागवत भी बोला जाता है, पर्सन भागवत, बुक भागवत। और ऐसा कहा जाता है कि जो ग्रंथ भागवत है उस वो अपने आप में जो है वो उसका प्राकट्य व्यक्ति भागवत के माध्यम से होता है, यानी दोनों एक दूसरे से संबंधित है, इंटर रिलेटेड है। तो ग्रंथ भागवत और व्यक्ति भागवत एक दूसरे से संबंधित होते हैं। ग्रंथ भागवत में तो भगवान से संबंधित वार्ताएँ हैं, शिक्षाएँ हैं, सिद्धांत हैं, और व्यक्ति भागवत जो होते हैं वो ग्रंथ भागवत का चलता फिरता स्वरूप होते हैं, हाँ, उसको उनको व्यक्ति भागवत बोले जाते हैं। तो अब यहाँ पे नारद मुनि ये भागवत की महिमा को स्थापित करने के लिए प्रकट करने वाले हैं कि कैसे आ, कुछ महाभागवतों के कृपा से नारद मुनि जब दासी पुत्र के रूप में थे तो उनको इस ग्रंथ भागवत आ, को अनुशीलन की शिक्षा प्राप्त हुई और इसको इसको अपने जीवन में उतारना उतारने की प्रेरणा प्राप्त हुई। और इसलिए ये दो प्रकार के महाभागवतों की कृपा से, दो प्रकार के भागवत, एक तो ग्रंथ भागवत और व्यक्ति भागवत, इन दो प्रकार के भागवतों की कृपा से नारद मुनि स्वयं जो है महाभागवत बन गए। ये कितना अपने आप में बड़ी विशेष बात है ना। नारद मुनि कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, साधारण भक्त भी नहीं है, और शुद्ध भक्तों की कैटेगरी में भी अत्यंत महान शुद्ध भक्त है। इतना दिव्य स्थिति को कैसे प्राप्त कर लिए, ये अपने आप में एक बड़ा, बहुत बड़ा जो है क्वेश्चन है और आश्चर्य प्रदान करने वाला वस्तु है कि नारद मुनि इतने महान हैं कि उनको हर जगह एक्सेस है। पूरे भौतिक ब्रह्मांड छोड़िए, आध्यात्मिक और भौतिक ब्रह्मांड कहीं भी वो ट्रैवल कर सकते हैं।
कहीं भी जा सकते हैं विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन। नारद मुनि भौतिक ब्रह्मांड में भी किसी भी क्षेत्र में जा सकते हैं और वो विचरण करते रहते हैं, स्वर्ग नरक इत्यादि लोकों में भी जाते हैं, प्रचार प्रसार करते हैं। नारद मुनि का शरीर दिव्य शरीर है, ट्रांसेंडेंटल बॉडी, दिव्य शरीर है और इस दिव्य शरीर को लेकर के विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, हाँ, आ, किसी भी ब्रह्मांड के किसी भी कोने में जा करके भगवान का असीमित मात्रा में प्रचार प्रसार करते हैं, गुणगान करते हैं। हाँ, हाँ, ये बहुत ही, आ, बहुत ही विशेष वरदान है, अत्यंत अद्भुत है। ऐसा हमारे साथ भी होना चाहिए, हम सबके पास भी ऐसा दिव्य शरीर होना चाहिए, हाँ, ताकि हम भी पूरे भौतिक ब्रह्मांड, अनेकों अनेकों ब्रह्मांड है, हर जगह ट्रैवल करके भगवान कृष्ण का गुणगान कर सकें। ये, ये भौतिक शरीर जो होता है बहुत बड़ी बाधा होती है। इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं ये भौतिक शरीर, this material body is a bad bargain, ये एक बहुत ही गलत सौदा है, कर लिया हमने, this is a bad bargain. भौतिक शरीर एक तो वैसे तो बहुत कष्टदायक है, बहुत दुखदायक है, इसमें कोई संशय नहीं है। तो इसलिए भी व्यक्ति को तत्पर होना चाहिए कि कब ये भौतिक शरीर को हम त्याग करके आध्यात्मिक शरीर को प्राप्त करेंगे। लेकिन भक्तों के लिए विशेष रूप से ये भौतिक शरीर बड़ा कष्टदायक या दुखदायक इस, इसलिए प्रतीत होता है, क्योंकि इसलिए नहीं कि ये हमको कष्ट देता है, फिजिकल पेन है, बार बार व्याधि हो जाती है, डिजीज हो जाता है, ये तो है, लेकिन ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। इसमें महत्वपूर्ण चीज़ ये है, सबसे बड़ा कष्ट ये है कि भौतिक शरीर की दुविधाओं में, इसके जंजाल में फंसने के कारण भगवान की जो सेवा है वो हम नहीं कर पाते, तो इसमें जो है ऑब्स्टेकल आ जाता है, ये बहुत ही पीड़ादायक होता है। इसलिए सभी भक्तों को बहुत तत्पर होना चाहिए कि कब हम ये भौतिक शरीर के बंधन से मुक्त हो जाएं, आध्यात्मिक शरीर मिले, ताकि आध्यात्मिक शरीर के द्वारा हम भगवान का सीमित मात्रा से जो है सेवा कर सकेंगे, गुणगान कर सकेंगे, प्रचार कर सकेंगे। हाँ, असीमित मात्रा में भगवान का जो नाम जप कर सकते हैं, गुणगान कर सकते हैं। इसलिए ये आ, हर भक्त को इंटेंसली इच्छा करना चाहिए और तीव्र इच्छा रखना चाहिए। ये भौतिक शरीर बहुत ही ज़्यादा एक ऑब्स्टेकल क्रिएट करता है। जैसे अभी मैं कुछ दिन से बीमार पड़ गया, तो अभी पाँच छः दिन निकल गए, यहीं पे बस ऐसे लटके हुए हैं। चलो ठीक है, वो तो भगवान की अच्छी कृपा है कि ऑनलाइन टेक्नोलॉजी डेवलप हो गया है, तो कम से कम बैठ के भगवान का कुछ गुणगान तो कर सकते हैं, है ना। नहीं तो भगवान का ड्रेसिंग करना है, श्रृंगार करना है, अलग अलग जगह ट्रैवल करके प्रचार करना है, तो वो सब सेवा तो रुक जाता है।
एक बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल है। लेकिन देखिए इधर पे नारद मुनि के ऊपर क्या विशेष कृपा हुई है भगवान की। अब भगवान की कृपा कैसे मिली? तो वो भी महाभागवतों की कृपा से मिली, भागवत की कृपा से भगवान की कृपा प्राप्त हुई। तो नारद मुनि के पास दिव्य शरीर मिल गया और नारद मुनि जो है दिव्य शरीर में रहते हुए, दिव्य शरीर है उनके पास और कहीं भी जा सकते हैं और कितना भी प्रचार कर सकते हैं, गुणगान कर सकते हैं। हमेशा उनके पास एक वीणा रहता है और वो लेकर को ट्रैवल करते हैं और हर जगह प्रचार प्रसार करते हैं। वैकुंठ गोलोक वृंदावन तक भी जा सकते हैं भगवान की लीलाओं का दर्शन करने, कभी-कभी जाते हैं, भगवान को मिलते भी हैं। और वो ज़्यादातर तो वैसे भौतिक ब्रह्मांड में भ्रमण करते रहते हैं, प्रचार प्रसार के कार्य में लगे रहते हैं। तो कितना अच्छा अपॉर्चुनिटी है सनातन रूप से, कोई टेंशन नहीं। तो इस प्रकार से नारद मुनि को इतना बड़ा सौभाग्य कहाँ से मिला? तो ये नारद मुनि खुद ये इतिहास बोलना प्रारंभ कर रहे हैं, अपने शिष्य वेद व्यास जी को ये बता रहे हैं, सीक्रेट बता रहे हैं कि ये भागवत की महिमा को प्रकट करने के लिए। तो कई बार ऐसा होता है, देखा जाता है कि गुरु अपने शिष्य को अपनी स्थिति के बारे में, अपने इतिहास के बारे में बताते हैं, या उन्होंने कैसे इस दिव्य स्थिति को प्राप्त किया, भगवान की असीम कृपा को प्राप्त किया, इसके बारे में बताते हैं कई बार भागवत की या भगवान की भक्ति की महिमा को स्थापित करने के लिए। तो लेकिन ये बहुत रेयर होता है, इतना आसानी से नहीं प्रकट करते हैं। कोई बड़े विशेष खास शिष्य होते हैं तो ऐसे शुद्ध वैष्णव या महाभागवत होते हैं तो उनको ऐसा ऐसा जो है बताते हैं। वेद व्यास जी तो बड़े खास हैं नारद मुनि के, तो उनको इनकरेज करने के लिए और स्पेशली वेद व्यास जी के माध्यम से तो उनको भागवत ग्रंथ की रचना कराना है, भागवत के महिमा को प्रकट कराना है, इसलिए ये आवश्यकता भी थी, एक ज़रूरत भी थी कि इस भागवत की महिमा को बताएं। जो महिमा तो बताएं थ्योरी के रूप में, अब इसका खुद का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस वो किए हैं तो वो भी शेयर करना जरूरी है। वो बिना शेयर किए तो पूर्ण नहीं होगा। तो वो शेयर करने से जो है और ज़्यादा इनकरेजमेंट मिलेगा, प्रेरणा मिलेगा वेद व्यास जी को इस ग्रंथ की रचना करने के लिए। और नारद मुनि बिल्कुल यहाँ पे स्पष्ट इसको बताने वाले हैं कि कैसे मैं दासी पुत्र था और ऐसे चार महाभागवतों की कृपा से उनके सेवा में मैं लगा और मुझे ये दिव्य शरीर प्राप्त हुआ है, जिससे मैं आ, हमेशा हमेशा के लिए अपनी समस्त आध्यात्मिक इच्छाओं की पूर्ति कर सकता हूँ। आध्यात्मिक इच्छा मतलब उनका इच्छा है कि वो आ, हर जगह विचरण करके भगवान कृष्ण का गुणगान करना चाहते हैं, प्रचार करना चाहते हैं, है ना। तो उसके लिए तो भौतिक शरीर में तो संभव नहीं है। जैसे ये भौतिक शरीर हमारे हमारे पास अभी है तो इससे तो हम पृथ्वी के बाहर तो जाना दूर की बात है, ये पृथ्वी में भी एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे तो ये ऑब्स्टेकल बाधा बाधा उत्पन्न कर देता है, है ना। तो और एक जगह पे रहकर भी बहुत सारी बाधाएं रहती हैं।
तो लेकिन नारद मुनि के पास ऐसी कोई बाधा नहीं है, वो अनरिस्ट्रिक्टेडली कहीं भी जा सकते हैं और कितना भी प्रचार कर सकते हैं। ये तेईस नंबर श्लोक से लेकर के आगे आगे चालीस नंबर श्लोक तक ये पूरा बहुत ही सुंदर तरीके से अपना इतिहास बताने वाले हैं। अहं पुरातीत भवे अभवं मुने दास्यस्तु कस्याश्चन वेदपादिनां निरू निरूपितो बालक एव योगिनां शुश्रूषणे प्रापृषि निर्विविक्षताम्। तो नारद मुनि बोल रहा, ओ मुनि, in the last millennium I was born as the son of certain maid servant engaged in the service of Brahmanas who were following the principles of Vedanta. When they were living together during the four months of the rainy season, I was engaged in, in their personal service. तो अहम पुरातीत अहम पुरातीत अतीत भवे in the previous millennium previous pre, in the in the previous millennium previous millennium मतलब पिछले कल्प में, ब्रह्मा जी के पिछले दिन में, ब्रह्मा जी के एक दिन में एट सिक्सटी फोर करोड़, आठ सौ चौंसठ करोड़ साल होते हैं। तो यानी कई लाखों करोड़ों साल की बात है ये। ऑलमोस्ट मान लीजिए अभी जो है सातवां मनवंतर चल रहा है, तो ऐसे टोटल चौदह मनवंतर होते हैं, तो सातवें मनवंतर का अट्ठाईसवां साइकिल चल रहा है। लेकिन मोरलेस हम मान लेते हैं कि ये लगभग वैसे तो कितना होगा, तीस पैंतीस अड़तालीस अड़तालीस परसेंट मान लीजिए, पचास परसेंट मान लीजिए कि आधा आधा दिन ब्रह्मा जी का कंप्लीट हो चुका है। तो ब्रह्मा जी के चौबीस घंटे में आठ सौ चौंसठ करोड़ साल होते हैं, तो बारह एक दिन में यानी बारह घंटे में चार सौ बत्तीस, चार सौ बत्तीस करोड़ साल हुए, और उसका आधा हो चुका है यानी दो सौ सोलह, सो लगभग दो सौ सोलह करोड़ साल पहले की की बात बता रहे हैं नारद मुनि, पिछले कल्प की बात है कि दो सौ करोड़ों दो सौ सोलह करोड़ साल पहले मैं पिछले ब्रह्मा जी के पिछले दिन में मैं एक दासी पुत्र के रूप में पैदा हुआ था, और उस जन्म में अपने आप को परफेक्ट कर लिया नारद मुनि, सोचिए, और ऐसा दिव्य शरीर प्राप्त कर लिया। उसके बाद जब ब्रह्मा के पुत्र के रूप में जरूर आए नारद मुनि इस कल्प में, वो लीला है जैसे भगवान कृष्ण जन्म लेते हैं, जन्माष्टमी में आते हैं देवकी के पुत्र बन करके, इसका मतलब ये नहीं कि कृष्ण इस भौतिक संसार के हो गए, इसलिए बस माध्यम बने नारद मुनि ब्रह्मा के पुत्र के रूप में, लेकिन उनका दिव्य शरीर है।
तो तो वो भी यानी लगभग 216 करोड़ साल हो चुके हैं। नारद मुनि का वैसा ही सुन, सुंदर, बहुत अद्भुत दिव्य शरीर है, बड़ा सुंदर शरीर है। नारद मुनि बहुत सुंदर दिखते हैं, बहुत हैंडसम है और उनके पास वीणा है, बहुत सुंदर वीणा है, बहुत सुंदर बजता है वो, और ये ये लेकर के वो ट्रैवल करके प्रचार प्रसार करते हैं। तो पिछले दिन में ना, ब्रह्मा जी के पिछले दिन में लगभग 216 करोड़ साल पहले बात बोल सकते हैं कि एक दासी पुत्र के रूप में अहम पुरातीत है, इसलिए पूरा बोला गया है। पूरा मतलब फॉर्मरली बहुत पहले, अतीत भवे, अतीत भवे यहाँ पे प्रभुपाद जी मेंशन कर रहे हैं इन प्रीवियस मिलेनियम, क्योंकि अन्य पुराण में मेंशन है कि पिछले दिन में। अभवम, हाँ, आई बिकेम मुनि, ओ मुनि, वेद व्यासी मुनि को बोल रहे हैं। दास्या ऑफ द मेड सर्वेंट, तो कश्यासन, सर्टेन मेड सर्वेंट, कोई दासी के यहाँ मैं पुत्र के रूप में उनका पुत्र बना, और मेरा सौभाग्य रहा वेदवादिनाम निरूपितः बालकः एव योगिनाम शुश्रूषणे, शुश्रूषणे मतलब सर्विस, सेवा में, वेदवादिनाम of the followers of Vedanta. तो प्रभुपाद जी तात्पर्य में इसको बताएंगे, यहाँ पे जो वेदवादी नाम बताया जा रहा है वेदांत के फॉलोअर्स, वो कौन है? एक्चुअली में वैष्णव जो होते हैं वो ट्रू फॉलोअर्स है वेदांत के। तो यहाँ पे वैष्णवों की बात की जा रही है, महाभागवत वैष्णव की बात की जा रही है, तो इसलिए योगी नाम से सूचित भी होता है। वेदवादी नाम, यहाँ पे वेदवादी नाम भी दो प्रकार के हो सकते हैं या तीन प्रकार के बोल सकते हैं, लेकिन जो वास्तविक रूप में वेदवादी नाम होते हैं वो भक्त होते हैं, वो एक्चुअल वेदवादी नाम, actual followers of the Vedanta है। गीता में भी भगवान एक प्रकार के वेदवादी नाम के बारे में बताते हैं, याम इमाम पुष्पिताम वाचम प्रवदन्ति अवपश्चिता, याम इमाम पुष्पिताम वाचम प्रवदन्ति वेदवादी नाम, क्या है श्लोक? याम इमाम पुष्पिताम वाचाम, तो ये गीता के याम इमाम पुष्पिताम वेद वादिनाम नान्यदस्तीति वादिना, ऐसा करके श्लोक आता है। एनीवे सर्च नहीं कर पा रहा, मेरे ख्याल से भगवद गीता टू पॉइंट फोर्टी का वर्स है ये, two point forty, forty one, forty two के आसपास है, फोर्टी टू, हाँ। यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्ति अवपश्यतः वेदवादरतः पार्थ नानद अस्ति इति वादिनः। इसमें भी वेदवाद शब्द आता है, वेदवादरतः पार्थ, वेदवाद या वेदवादिना।
तो यहाँ पे एक प्रकार के वेदवाद बताए गए हैं। तो वेदवादिना means advocates of the Veda. तो यहाँ पे तो खैर कर्मकांडी लोगों को भगवान बताते हैं कि एक प्रकार के वेदवादी नाम होते हैं जो कि जो त्रि तीन गुणों के जो वैदिक साहित्य है कर्मकांड उस उससे बहुत अटैच होते हैं और उसके नियम कानून को सब कुछ मानते हैं और भौतिक लाभ प्राप्त करना चाहते हैं। तो एक प्रकार के वेदवादी नाम वो होते हैं। दूसरे प्रकार के वेदवादी नाम होते हैं जो वेदांत और उपनिषद जो निवृत्ति मार्ग है उससे बहुत आसक्त होते हैं और ऐसे मायावादी संन्यासी, निराकारवादी, ब्रह्मवादी बन जाते हैं। लेकिन जो एक्चुअल वेदवादी नाम होते हैं, जो वेदांत की असली व्याख्या भागवत से जो अटैच होते हैं, है ना। वेदवादी नाम मतलब वेद रेफर करता है, कर्मकांडी वैदिक शास्त्र भी हो गए और वेदांत भी हो गए और वेदांत की असली व्याख्या भागवत भी हो गया, उसको भी वेदवादी नाम बोलते हैं। तो जो लोग भागवत से आ सकते हैं उनको वास्तविक वेदवादी नाम बोला जाता है। और ये इस बात की पुष्टि फिर निरूपित हो बालक एवं योगी नाम से होती है। योगी नाम मतलब जो भगवान से कनेक्टेड यानी भक्त हो गए। इसीलिए प्रभुपाद जी यहाँ पे स्पष्ट वर्णन करते हैं कि ये जो वेदवादी नाम योगी नाम है तो वो लोग कोई और योगी नाम अपनी सर्वे मदगतेन अंतरात्मना गीता में भगवान कृष्ण ऑलरेडी बताए, एस्टेब्लिश किए कि जो सर्वश्रेष्ठ योगी है वो मेरा भक्त होता है। तो जो महाभागवत भक्त होते हैं वो सर्वश्रेष्ठ योगी है और वो सर्वश्रेष्ठ वेदवादी नाम है, वास्तविक वेदवादी नाम है वो लोग। इसीलिए ये इनके सेवा को प्राप्त किए। शुश्रूषणे ऋषि निर्विविक्षता in the four months of rainy season, जब वो लोग साथ में रह रहे थे तो उस वक्त नारद मुनि को सौभाग्य मेरा बालक दासी पुत्र के रूप में उनका सेवा करने का। और इसी के अब आगे इसी के बारे में वर्णन करेंगे कि क्या सेवा उन्होंने किया। ये बहुत अच्छा प्रसंग है, सभी भक्त से रिक्वेस्ट आप लोग इसको सुनिए। ये जो अगले आठ दस दिन चलेगा मेरे ख्याल से, तो इसमें बहुत सारे ऐसे गुणों का वर्णन किया गया है कि नारद मुनि का सौभाग्य है कि किस किन प्रकार के भक्तों के संग में आए वो, दूसरा और किस प्रकार से उन्होंने सेवा अर्पण किया, और तीसरा उनका क्या गुण था जिसके कारण वो उनके कृपा को प्राप्त कर पाए और इतने महान भक्त बन पाए। तो हम इस पे ये इसलिए एनालिसिस करके नारद मुनि को बता नारद मुनि बता रहे हैं वेदव्यास जी को, ताकि हमको पता चल सके कि क्या किनका हमको सेवा करना चाहिए, संग करना चाहिए, किनके द्वारा भागवत श्रवण करना चाहिए और किस भाव में सेवा करना चाहिए और क्या सेवा करना चाहिए, ताकि हम कैसे हम भगवान के प्रति रुचि को विकसित कर सकें। तो सबसे बड़ा लाभ जो नारद मुनि को मिला बालक के रूप में उन भागवतों का सेवा करके, वो ये था कि उनके अंदर लौल्यम उत्पन्न हो गया कृष्ण को प्राप्त करने का, कृष्ण की सेवा प्राप्त करने का, कृष्ण का गुणगान करने का लौल्यम यानी लालच, तीव्र इच्छा प्रकट हो गई, रुचि जिसको बोलते हैं, रति उत्पन्न हो गई। और ये उत्पन्न ये बीज के रूप में प्रदान करके महाभागवत लोग चले गए। उसके बाद तो बाकी सब कार्य नारद मुनि खुद ही कर लिए। तो ये महत्वपूर्ण चीज है। ओके, हम लोग यहीं पे विराम करेंगे। Thank you very much. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.